नमस्कार, मैं satyam sharma Aura coaching institute से आज आपकी साइंस की क्लास ले रहा हूँ। और आज आपका साइंस में जो टॉपिक है वो टॉपिक है reflection and refraction of light. Reflection मैं आपको पुरानी क्लास में पढ़ा चुका हूँ, आज मैं आज पढ़ाऊँगा आपको refraction of light. चलिए देखते हैं refraction of light क्या होता है। तो refraction of light एक फिनोमिना होता है, उस bending of the light, bending of the light when it is enter या when it is passes through one medium to another medium is called a refraction of light. इसकी डेफिनेशन देखते हैं। इसकी डेफिनेशन है the bending of the light ray when it is passes through one medium to another is called a refraction of light. अब देखते हैं कि जो हमारे पास में जो मीडियम है वो क्या-क्या है। तो हमारे पास में दो मीडियम है, एक रेयर मीडियम है और एक डेंसर मीडियम। तो रेयर मीडियम क्या होता है और डेंसर मीडियम क्या होता है? तो जहाँ स्पीड ऑफ लाइट मोर होगी वो हमारा होगा रेयर मीडियम, और जहाँ हमारा स्पीड ऑफ लाइट लेस होगी तो वो होगा हमारा डेंसर मीडियम। चलिए देखते हैं रेयर और डेंसर मीडियम क्या होता है। ये उनकी डेफिनेशंस लिखी हुई हैं, है ना, ये डेफिनेशंस हैं। इसमें बोला है the velocity of light is more is called a rare medium. जैसे एग्जांपल में एयर है, वैक्यूम है, तो ये दोनों के दोनों हमारे कैसे हैं, रेयर मीडियम है। अब बात करेंगे डेंसर मीडियम की। तो denser medium the velocity of light in the medium is less. जहां पर वेलोसिटी ऑफ लाइट लेस होगी, वेलोसिटी ऑफ लाइट कम होगी, तो वो हमारे क्या होंगे, डेंसर मीडियम होंगे। एग्जाम्पल में देखते हैं, glass is more denser than the air, यानी कि एयर के कंपैरिजन में गिलास एक डेंसर मीडियम है। चलिए अब अपन यहाँ ये देखते हैं इसके कि कब रेयर से डेंसर में जाएगी तो किस तरफ बेंड होगी, और डेंसर से रेयर में जाएगी लाइट तो किस तरफ बेंड होगी। वो दो फिनोमेना है, अपन देख लेते हैं। तो ये हमारे पास में एक सरफेस है और सरफेस है और ये हमारी इंसिडेंट रे है और ये मीडियम है। तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ this is a incident ray, incident ray ये वाली। ये हमारा क्या है, नॉर्मल रे, ये हमारी क्या है, नॉर्मल रे है। तो ये नॉर्मल रे और यहाँ से ये थोड़ा सा बैंड हो जाएगी, इसकी तरफ थोड़ा सा बैंड हो जाएगी। एक्चुअल में इसको जाना चाहिए था ऐसे, लेकिन वो थोड़ा सा यहाँ बैंड हो गई है, है ना। तो ये हमारी हो जाएगी रिफ्रैक्टेड रे।
The refracted ray, यानी कि जब कोई भी लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी वो थोड़ी सी बेंड हो जाएगी। तो ये ऊपर हमारा कौन सा है, रेयर मीडियम है, रेयर मीडियम, और नीचे हमारा कैसा है, denser medium, the denser medium. Okay, तो अब देखते हैं अगर डेंसर से रेयर मीडियम में जाएगी तो ये हमारा सरफेस है और ये इंसिडेंट रे है, incident ray, incident ray, this is a normal ray, this is a normal ray, और नॉर्मल रे इंसिडेंट है। तो ये क्या हो जाएगा, ये मेरा मीडियम मैं अभी यहाँ पहले ही लिख दे रहा हूँ, ये मेरा डेंसर मीडियम है, डेंसर मीडियम, और ये मेरा कौन सा है, रेयर मीडियम है, ये रेयर मीडियम। तो यहाँ पर जो लाइट हो, लाइट होगी इंसिडेंट रे जो रिफ्लेक्ट होके बाद में जाएगी वो थोड़ा सा अवे हो जाएगी, यानी दूर हट जाएगी। एक्चुअली में उसका जाना चाहिए था ऐसे ऐसे, है ना, लेकिन वो क्या हो गई है, वो अवे हो गई है, दूर चली गई है इससे। तो ये दो फिनोमेना भी हमको सीखने होंगे। अगर रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में एंटर करेगी तो नॉर्मल की तरफ थोड़ा सा बेंड हो जाएगी, और अगर डेंसर से रेयर में अगर एंटर करेगी तो उसके लिए ये नॉर्मल से थोड़ा दूर हट जाएगी। ये दो बेंडिंग प्रॉपर्टी होती हैं। अगर आप एक ट्रिक के माध्यम से इसको सीखना चाहते हैं तो ट्रिक से सीख लीजिए। इसके लिए एक ट्रिक बनाई थी डर, डर, यानी कि जब भी हमारी incident ray, incident ray denser medium से रेयर मीडियम में जाएगी, जब भी हमारी इंसिडेंट रे, ये वाली इंसिडेंट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाएगी तो नॉर्मल से वो अवे हो जाएगी, यानी कि नॉर्मल से थोड़ा सा दूर हट जाएगी। I hope, मैं आशा करता हूं आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। चलिए अब बात करेंगे लॉ ऑफ refraction के बारे में। तो देखते हैं जरा लॉ ऑफ refraction क्या है। तो ये आ गए हैं law of refraction. Law of refraction, तो इसमें फर्स्ट जो लॉ है हमारे पास में वो क्या है, इसमें बोला इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और normal ray lie on the same plane. ये हमारी इंसिडेंट रे हो गई, ये हमारी नॉर्मल रे हो गई और ये हमारी रिफ्रैक्टेड रे हो गई। ये सारी की सारी जो रे हैं वो एक पॉइंट पर क्या कर रही हैं, लाई कर रही हैं। Rule number one. Rule number two, when the ray of light, है ना, इसमें क्या बोला है, the ratio of the angle of the incident and the sine of angle of refraction, यानी कि इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल का जो रेशियो होगा वो कांस्टेंट होगा। तो मैं यहां लिख दे रहा हूं sine angle I upon sine angle R is equal to constant.
is equal to constant. इसको हम स्नेल के लॉ के नाम से भी जानते हैं, स्नेल्स लॉ आपने कभी पढ़ा होगा बचपन में, स्नेल्स लॉ के नाम से भी यही वाला लॉ होता है वो, है ना। Ratio of angle of incident upon angle of reflection is equal to constant. चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ये आपने समझ लिया। अब हमारे पास में आता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? तो ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखेंगे अपन, तो इसमें बोला है the ratio of the speed of light medium two and the speed of light in medium one और मीडियम टू, यानी कि speed of light in medium one and the speed of light in medium two का जो रेशियो होगा, वही जो रेशियो है वही हमारा क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। इसको कहीं कहीं एन से भी डिनोट करते हैं, कहीं कहीं इसको म्यू से भी डिनोट कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये जो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स हैं ये टू टाइप्स के हैं, number one relative refractive index और number two absolute refractive index. तो रिलेटिव रिफ्लेक्टिव इंडेक्स और एब्सोल्यूट रिफ्लेक्टिव इंडेक्स में क्या डिफरेंस होता है वो अभी अपन यहाँ देखेंगे। चलिए इसमें अपन को पहले देखना है रिलेटिव रिफ्लेक्टिव इंडेक्स क्या है। तो refractive index of medium with respect to another medium is called a relative refractive index. इसके लिए मैं आपको बता दे रहा हूं N two one is equal to speed of light, speed of light है ना, medium one, medium one upon speed of light, speed of light और मीडियम, मीडियम टू। ये हमारा क्या है, ये है हमारा रिलेटिव रिफ्लेक्टिव इंडेक्स, यानी कि इसमें दोनों मीडियम अलग-अलग होते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं एब्सोल्यूट रिफ्लेक्टिव इंडेक्स की। तो एब्सोल्यूट रिफ्लेक्टिव इंडेक्स में बोला है उन्होंने एक मीडियम और उसको हमें कंपैरिजन करना है विद रेस्पेक्ट टू एयर या वैक्यूम, यानी कि अपॉन में या तो एयर या फिर वैक्यूम होना चाहिए। इसके लिए देखते हैं क्या रहेगा। इसके लिए मैं अभी आपको यहाँ बता देता हूँ, देखो जरा क्या है इसके लिए। तो इसके लिए हमारे पास में हो जाएगा एन टू वन की जगह पे मैं एयर लिख दे रहा हूँ या यहाँ गिलास लिख दे रहा हूँ, है ना। तो चलिए speed of light, speed of light in glass upon speed of light Speed of light in vacuum या फिर एयर, कुछ भी लिख दीजिए। तो ये हमारा कौन सा हो जाएगा, ये हमारा हो गया एब्सोल्यूट रिफ्लेक्टिव इंडेक्स। ओके, यानी कि यहाँ अपन ने कंपैरिजन किससे करवाया, एयर से करवाया। ऊपर चाहे कोई भी अपन मीडियम ले सकते हैं, लेकिन कंपैरिजन एयर से कराएँगे तो वो हमारा एब्सोल्यूट रिफ्लेक्टिव इंडेक्स होगा। चलिए, I hope आपको ये मेरा सेशन पसंद आ रहा होगा। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अब आगे अपन सीखते हैं कि लेंस, लेंस क्या है। तो lens is a transparent piece of glasses, यानी कि जो हमारे पास में जो लेंस हैं वो गिलास के ट्रांसपेरेंटेड क्या होते हैं, पीस होते हैं। ओके, डेफिनेशन देखते हैं। Lens is a transparent medium which is formed by the joining of two pieces of spherical glasses. Okay, तो lens there is a two types, यानी कि लेंस टू टाइप्स के होते हैं। नंबर वन कॉनकेव लेंस और नंबर टू कॉन्वेक्स, यानी कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। चलिए देखते हैं क्या होता है कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस। फिगर से देखेंगे अपन इनको। ये देखिए, ये रहे आपके सामने। पहले बात करेंगे कॉन्वेक्स लेंस की। What is convex lens? तो कॉन्वेक्स लेंस में इसने बोला है कि it is the lens which is thicker at the centre. ये देखिए, ये बीच में सेंटर में कैसा है, ठीक है, ये सेंटर में कैसा है, thick, and thinner at the edges, और जो ये कोने हैं यहाँ पर कैसा है, पतला। ये देखिए, तो ये हमारा हो गया कॉन्वेक्स लेंस। अब बात करते हैं कॉनकेव की। तो concave lens, it is a lens which is thinner at the centre. Centre पे कैसा होगा, थिन, यानी कि पतला होगा यहाँ सेंटर पे, और जो साइड है, एजेस हैं, यहाँ पर कैसा होगा, थिक होगा। ओके, साइड पर कैसा होगा, थिक होगा। तो ये हमारा कौन सा हो गया, कॉनकेव लेंस हो गया। अब मैं आपको यहाँ एक प्रॉपर्टी और बता दे रहा हूँ कि देखिए, ये वाला जो लेंस है कॉनकेव लेंस, तो यहाँ से अगर कोई भी लाइट रे इस पर स्ट्राइक करेगी तो वो फोकस से होती हुई जाएगी। यहाँ से अगर कोई भी दूसरी लाइट भी होगी वो भी फोकस से होती हुई जाएगी, और भी जितनी भी लाइट यहाँ पर स्ट्राइक करेंगे वो सारी की सारी इसके फोकस से होती हुई जाएँगी। ये सारी की सारी हमारी क्या है, लाइट रे हैं। ओके, तो इसको मैं बोल सकता हूँ कि जो हमारा कॉनकेव लेंस है वो कन्वर्जेंट होता है, convergent of light, convergent of light, यानी कि cone, conve-, convex lens convergent of light होता है। अब बात करते हैं कॉनकेव की। तो यहाँ से ये हमारी इंसिडेंट रे है, तो वो यहाँ से होती हुई वापस से क्या हो जाएगी, दूर चली जाएगी। ये देखिए, ये देखो, ये डाइवर्ट हो गई, ये क्या हो गई, डाइवर्ट हो गई यहाँ।
तो मैं बोल सकता हूं कि जो हमारा कॉनकेव लेंस है, कॉनकेव लेंस कैसा होगा, divergent, divergent of light. I hope आपको समझ में आया होगा। यानी कि convex lens convergent of light and concave lens divergent of light. I hope आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब थोड़ा सा इससे आगे चलते हैं, आगे थोड़ा सा चलेंगे इससे। तो देखिए क्या है कि आप जानते ही हो प्रिंसिपल एक्सिस, फोकस और ये सब मैं आपको पढ़ा चुका हूँ वीडियो में। अब आगे देखते हैं यहाँ पर कि सर ये बताइए कि इसके क्या-क्या हमारे इमेज फॉर्मेशन, जो रेज इमेज फॉर्मेशन होती है वो किस तरीके के होंगे। तो पहला number, incident ray parallel to the principal axis after the reflection is passes through the focus. यानी कि अगर हमारी कोई भी इंसिडेंट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो वो फोकस से होती हुई जाएगी। Second, incident ray passes through the optical centre, है ना, goes undiverted from the lens. यानी कि अगर हमारी कोई भी इंसिडेंट रे फोकस से होती हुई जा रही है तो वो बिल्कुल भी कोई भी उसमें डाइवर्जन, कोई भी बेंडिंग नहीं होगा, सीधी स्ट्रेट लाइन आगे पास कर जाएगी। Rule number three, incident ray passes through the principal focus then directed toward the parallel to the principal axis. यानी कि अगर हमारी कोई भी इंसिडेंट रे फोकस से होती जा रही है तो वो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट होने के बाद में पैरेलल हो, अ, रिफ्लेक्ट होने के बाद में पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के। चलिए इनके अब फिगर भी अपन देख लेते हैं कि क्या-क्या इनके फिगर हैं। देखिए जरा, जो अपन ने अभी रूल नंबर वन पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि अगर कोई भी लाइट रे पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, प्रिंसिपल एक्सिस के ये देखिए पैरेलल है, तो वो यहाँ से रिफ्लेक्ट होने के बाद में फोकस से होती हुई जाएगी। रूल नंबर वन, आपने फिगर, ये हमारी क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है और ये क्या है, इंसिडेंट रे। देखते हैं सेकंड रूल, इसका सेकंड वाले रूल में क्या है, इसके सेकंड वाले रूल में a ray is passes through optical centre. ये देखिए, ये हमारी इंसिडेंट रे है और ये ऑप्टिकल सेंटर से पास करती हुई जा रही है, है ना, the line है ना goes straight line without suffering any deviation, यानी कि कोई भी इसमें बेंडिंग नहीं होगा और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ही ये पास होती हुई चली जाएगी। नेक्स्ट थ्री वाला देखेंगे, तीन रूल बताए थे अभी मैंने आपको, ये देखिए ये थर्ड नंबर पे है। इसमें बोला गया है आपका the ray of light coming from object is passes through the principal focus of the lens after the reflection, है ना, of the lens parallel to the principal axis. यानी कि अगर हमारी कोई भी इंसिडेंट रे प्रिंसिपल फोकस से होती हुई जा रही है तो वो रिफ्रैक्ट होने के बाद में प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी, फोकस से होती हुई आ रही है तो। तो ये फोकस से होती हुई आ रही है और ये प्रिंसिपल एक्सिस की होगी पैरेलल, ये हमारी प्रिंसिपल एक्सिस है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है और ये क्या है, पैरेलल होगी, और ये इंसिडेंट रे फोकस से होती जा रही है तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। ओके, तो ये थ्री लॉ मैंने आपको पढ़ा दी। अब आगे पढ़ते हैं थोड़ा सा, इसमें देखिए जरा आगे क्या है। तो image formed by the convex lens, यानी कि जो कॉन्वेक्स लेंस है, ये देखिए ये रहा कॉन्वेक्स लेंस, तो ये अपनी इमेज कैसे बनाएगा, कैसे फॉर्म करेगा इमेज को। अभी ये थोड़ा सा कट रहा है, इसको मैं एकदम सही कर दे रहा हूँ। ये देखिए, ये अब आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। तो image formed by the convex lens, यानी कॉन्वेक्स लेंस अपनी इमेज कैसे बना रहा है। तो अब देखिए इसमें पहले नंबर पे इमेज कैसे बनेगी, क्या बनेगी, ये डिपेंड करेगा डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट पे, ऑब्जेक्ट किस जगह पर रखा गया है। तो यहाँ फर्स्ट वाली लाइन में मैंने बोल दिया कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पर रखा हुआ है। तो जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा हुआ है, ये देखिए ये ए और बी हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट ही है। ये देखो इसको मैं अगर यहाँ से ऐसे ड्रॉ कर दूं तो ये ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा गया, हमें पता नहीं कहाँ पर है। तो इसमें से टू रेज आएंगी, ये ऐसे और एक ऐसे, बिल्कुल ऑप्टिकल सेंटर से पार, और ये दोनों रेज जिस जगह पे अपने आप को काट देंगी वहीं हमारी क्या हो जाएगी, इमेज बन जाएगी। तो जब भी हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा हुआ है तो इसकी इमेज बनेगी, रियल बनेगी, इन्वर्टेड होगी, और कैसी होगी, हाईली डिमिनिश्ड होगी। रियल, इन्वर्टेड और हाईली डिमिनिश्ड। अब बच्चे ये देखेंगे कि सर कब हमारी इमेज रियल बनेगी और कब हमारी इमेज वर्चुअल बनेगी, कब इमेज हमारी इरेक्ट बनेगी, कब इमेज हमारी बनेगी इन्वर्टेड। तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट अभी आपके मैं क्लियर कर दे रहा हूं। देखिए ये है हमारी प्रिंसिपल एक्सिस और ये है हमारा लेंस, ये है इसका ऑप्टिकल सेंटर। ये देखिए, तो देखो प्रिंसिपल एक्सिस के दो पार्ट हैं, एक तो ये अपर पार्ट है और ये ये डाउन यानी कि लोअर। अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर अगर हमारी इमेज बन रही है तो वो हमारी इमेज होगी वर्चुअल, और अगर प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे अगर कोई बन रही है तो वो हमारी इमेज वर्चुअल तो होगी होगी, ये तो एकदम सही बात है। और यहाँ पर इसके ऊपर वर्चुअल के साथ साथ वो इरेक्ट भी होगी, यानी कि सीधी होगी। और अगर इसके प्रिंसिपल तो यहाँ पर जो बनेगी वो बनेगी रियल और बनेगी इधर इन्वर्ट।
ये देखिए, ये आपको एकदम अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा रियल और इन्वर्टेड। अब देखिए जरा, ऑब्जेक्ट हमारा बहुत ज़्यादा बड़ा है और इमेज देखिए बहुत ज़्यादा कैसी बन रही है, छोटी बन रही है। तो देखो इस प्रिंसिपल एक्सिस के अपोजिट यानी कि अपॉन नीचे बन रही है, तो नीचे बन रही के लिए मैंने क्या लिखा है, रियल और इन्वर्टेड। तो देखिए रियल और इन्वर्टेड हो गई, और साइज इसका यहाँ से देखने के बाद पता चलेगा। तो साइज कैसा है, हाईली डिमिनिश्ड। चलिए अब सेकंड वाली इमेज पे चलते, ये देखिए इस पे आपका लिखा हुआ कि when the object lie beyond the two F, अगर हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ के बियॉन्ड में हो तो देखिए ये हमारा टू एफ है और टू एफ के बियॉन्ड में ये हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। तो मैंने बोला था एक जो पैरेलल जाएगी लाइन और एक लाइन बिल्कुल ऑप्टिकल सेंटर से होती जाएगी, जिस जगह पे अगर एक दूसरे को कट कर देंगे वहीं हमारी इमेज बन जाएगी। तो ये इमेज भी देखिए कहाँ पर होगी, अपोजिट यानी कि लोअर पार्ट में बन रही है। तो पहली बात ये इमेज कैसी होगी, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी, और साइज ऑब्जेक्ट का साइज बिग है और इमेज का साइज स्मॉल है, तो फिर मैं इसको बोल दूँगा कि ये डिमिनिश्ड होगी, smaller size than the object होगी। और इमेज कहाँ पर बनेगी, तो इमेज बनेगी between F and two F, यानी कि एफ और टू एफ के बीच में फाउंड होगी। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इसी में थोड़ा सा और आगे चलते हैं। इमेज नंबर हमारी थर्ड आ गई है। इसमें क्या होगा कि when the object lie at the two F, अगर हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो टू एफ पर लाई कर रहा है, तो देखिए ये टू एफ है, ये रहा टू एफ पर ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो इसमें से दो रे निकलेंगी। मैंने बोला आपको एक तो ऑप्टिकल सेंटर से होती जाएगी और एक रे यहाँ से पैरेलल है तो वो फोकस से, जिस जगह पे एक दूसरे को कट कर देंगे तो देखते हैं क्या होगा। तो मैंने आपको पहले ही बताया था <clears throat> कि अगर हमारी कोई भी ऑब्जेक्ट टू एफ पर रखा हुआ है तो उसकी पोजीशन क्या होगी, तो उसकी पोजीशन होगी कि जो इमेज हमारी बनेगी वो टू एफ के नीचे बनेगी, यानी कि टू एफ के बिलो बनेगी, और साइज बिल्कुल सेम रहेगा, कोई भी चेंज नहीं आएगा साइज में। और इसकी जो इमेज की जो पोजीशन नेचर है वो कैसी होगी, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी, इन्वर्टेड होगी और सेम साइज होगी, सेम साइज, सेम साइज है ना। ये देखो जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतनी बड़ी हमारी क्या है, इमेज है। रियल क्यों बनी है, लोअर पार्ट में बनी। देखिए ये लिखा हुआ है रियल भी है, इन्वर्टेड भी है, है ना, और कैसा है, सेम साइज की। अब फिगर नंबर चलते हैं फोर पे। फोर वाली देखेंगे कंडीशन क्या है। ये देखिए ये फोर वाला आ गया।
When the object lie between F and 2F, अगर हमारा ऑब्जेक्ट F और 2F के बीच में लाई कर रहा है तो उसकी इमेज कहाँ पर बनेगी, है नहीं, यानी कि उसकी नेचर क्या होगी, उसकी पोजीशन क्या होगा और उसका साइज क्या होगा, ये तीन चीजें हैं। तो देखिए ये हमारा 2F है और ये क्या F, इसके बीच में हमने ऑब्जेक्ट को रख दिया। तो मैंने बोला एक रे इसके ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई जाएगी और एक रे यहाँ से रिफ्लेक्ट होने का फोकस से होती है, जिस पॉइंट पर एक दूसरे को कट कर देंगे और वहीं हमारी क्या बन जाएगी, यहाँ इमेज बन जाएगी। अब देखिए जरा इस इमेज को बनने के लिए क्या है, तो ये जो इमेज बनेगी वो बनेगी बियॉन्ड the two F, two F के पीछे बनेगी, ये बिल्कुल सही बात है, है ना, पोजीशन हो गई है। उसके बाद में इसमें बोला गया है कि इसकी नेचर कैसी रहेगी, तो नेचर मैंने आपको बता दिया है, इसकी नेचर देखो प्रिंसिपल एक्सिस के अपॉन में बन रही है, लोअर पार्ट में बन रही है, तो पहली बात रियल होगी और इन्वर्टेड होगी, रियल होगी इन्वर्टेड होगी। अब मैं बात करूं साइज, साइज कैसा होगा, तो साइज होगा मैग्नीफाइड या फिर ग्रेटर साइज होगा, बिग साइज होगा, बिग साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी है ना बिग साइज होगा, यानी ऑब्जेक्ट हमारा स्मॉल है और इमेज का साइज कैसा होगा, बिग। अब बात करें पोजीशन, इसकी पोजीशन कहाँ होगी, तो position beyond the two F, beyond the two F, beyond the F, यानी कि टू एफ के पीछे हमारी इमेज बनेगी। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट इमेज पर। नेक्स्ट ये देखिए, ये हमारा नेक्स्ट आ गया। नेक्स्ट में हमारे में क्या बोला है कि when the object lie on the F, अगर हमारा ऑब्जेक्ट फोकस पर ही लाई कर रहा है तो देखिए क्या है, ये देखिए ये हमारा फोकस है और फोकस के ऊपर ही रखा हुआ है हमारा ऑब्जेक्ट। तो मैंने बोला एक लाइन इसकी ऑप्टिकल सेंटर से होती हुई निकल जाएगी और एक लाइन जो है हमारी यहाँ से पैरेलल जाएगी, तो वो फोकस है। अब ये लाइन एक दूसरे को इधर कहीं भी कट नहीं कर रही है, बहुत दूर ही पे जाके कट करेंगे। तो मैं यहाँ बोल सकता हूँ कि क्या कैसी कैसी इसकी जो इमेज बनेगी। तो पहले नंबर पे देखिए जरा इसकी मैं बात करूं नेचर की, इमेज की नेचर कैसी होगी, तो मैंने बोला अगर हमारे प्रिंसिपल एक्सिस के लोअर पार्ट में अगर यानी कि नीचे अगर कोई भी इमेज बनती है तो पहले नंबर पे वो रियल होगी और वो इन्वर्टेड होगी, रियल और इन्वर्टेड, है ना, ये इसकी नेचर। अब मैं बात करूं इसके साइज की, नंबर टू साइज, साइज कैसा होगा, तो साइज इसका कैसा होगा, हाईली मैग्नीफाइड होगा, हाईली मैग्नीफाइड यानी कि बहुत ज्यादा बड़ा साइज होगा, very very big size, very very big, वेरी वेरी बिग। अब मैं बात करूं इसके पोजीशन की, पोजीशन इसकी कहाँ होगी, तो पोजीशन इसकी होगी इन्फिनिटी पे, पोजीशन होगी इसकी इन्फिनिटी पे, यानी कि बहुत दूर इन्फिनिटी पर जाके इसकी इमेज बनेगी। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट इमेज की। ये देखिए, ये इमेज नंबर हमारी हो गई सिक्स। इसने बोला है कि when object lie between O and F, O is equal to optical centre, F is equal to focus. ये देखिए, ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है और ये हमारा कैसा है, फोकस है। ये देखिए, इन दोनों के बीच में हमने ऑब्जेक्ट अपना रख दिया। तो जैसे ही ऑब्जेक्ट रखेंगे तो एक इमेज हमारी इस तरीके से जाएगी यहाँ से, है ना, और यहाँ से जाएगी तो इससे डाइवर्ट होने के बाद हम फोकस से होती चली जाएगी, और एक दूसरी हमारी जो इमेज है वो ऑप्टिकल सेंटर से होती जाएगी। तो यहाँ इन दोनों के बीच में गैप बढ़ता जा रहा है। देखिए यहाँ, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए गैप इंक्रीज हुआ, ये देखिए यहाँ भी देखिए गैप, यानी कि इसका मतलब ये है कि ये आगे जाके कहीं भी एक दूसरे को कट नहीं करेंगी, और जब ये दोनों रे एक दूसरे को कट नहीं करेंगी तो वो रियल इमेज नहीं बनाएंगे। इसीलिए हम इसकी इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे, वर्चुअल इमेज बनाएंगे। तो इस वाली लाइन को पीछे डॉट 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 करते हुए ले आइए, और इस वाली लाइन को भी पीछे डॉट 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 करते हुए ले आइए। जिस पॉइंट पर ये इमेज दोनों एक दूसरे को कट कर देंगी वहीं हमारी बन जाएगी इमेज। ये देखिए, ये हमारी इमेज बन गई, और ये इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर वाले पार्ट में बन रही है। तो देखिए जरा इसका क्या होगा। तो नंबर वन नेचर की बात करेंगे, इसकी नेचर, नेचर देखो मैंने बोला प्रिंसिपल एक्सिस के अगर ऊपर हमारी कोई भी इमेज बनेगी तो इमेज हमारी होगी वर्चुअल, वर्चुअल होगी और कैसी होगी, इरेक्ट होगी, यानी कि एकदम सीधी होगी, वर्चुअल और इरेक्ट। नंबर टू बात करूं मैं साइज, साइज कैसा होगा इसका, तो मैंने बता दिया देखो ऑब्जेक्ट हमारा कैसा है, स्मॉल है, और साइज ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में बिग है। तो जब बिग होती है तो हम इस पर या तो बिग भी लिख सकते हैं या फिर एक वर्ड यूज करते हैं मैग्नीफाइड, मैग्नीफाइड होगी। अब नंबर थ्री बात करें पोजीशन की, बात करें पोजीशन की तो पोजीशन में क्या होगा, तो मैंने बोल दिया है कि जो इसकी इमेज की जो पोजीशन होगी वो पोजीशन होगी किसके पीछे, ये देखिए ये एफ है, है ना, और एफ के ही जस्ट पीछे हमारी ये इमेज बनेगी। चलिए अब आगे चलते हैं इसमें।
नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, तो ये मुझे लगता है सारे के सारे आपके ये इमेज वाले पोजीशन सारी की सारी हो गई है। ये देखो, अब ये जो मैंने अभी तक आपको पढ़ाए थे इमेज के थ्रू, वो मैं एक और इमेज बना के लाया हूं, उसमें आप सीख सकते हैं। देखो जरा, अगर हमारा ऑब्जेक्ट की पोजीशन दी गई है इसमें, है ना, इमेज की पोजीशन दी गई है इसमें, साइज भी बताया गया है और इमेज की नेचर भी बताई गई है। तो पहले नंबर पर अगर हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है तो इमेज बनेगी हमारी फोकस पर, और इमेज का साइज कैसा होगा, हाईली डिमिनिश्ड, यानी कि इमेज हमारी छोटी होगी, और नेचर कैसा होगा, रियल और इन्वर्टेड होगा। उसके बाद में सेकंड वाली उसके लिए, ये फर्स्ट वाली उसमें फिगर का था, ये सेकंड वाले का है। अगर हमारा ऑब्जेक्ट बियॉन्ड द 2F हो, यानी कि 2F के पीछे हो, तो उसकी इमेज बनेगी F और 2F के बीच में। साइज कैसा होगा, डिमिनिश्ड होगा और रियल और इन्वर्टेड होगी, यानी कि साइज डिमिनिश्ड होगा, रियल और इन्वर्टेड होगी। उसके बाद थर्ड फिगर उसकी बात करें, एट द 2F, यानी कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट 2F पर ही रख दिया जाए तो उसकी इमेज कहाँ पर बनेगी, तो देखो उसकी इमेज बनेगी उधर साइड, यानी कि दो साइड होती है ना लेंस की, एक लेफ्ट और राइट साइड, तो उधर वाले साइड में इसकी बनेगी 2F पर इमेज बनेगी। साइज कैसा होगा, सेम होगा, और नेचर होगी इसकी रियल और इन्वर्टेड। अब 4 बिटवीन द एफ और 2F, अगर हमारा ऑब्जेक्ट एफ और 2F के बीच में रखा गया है तो इसकी image beyond the 2F magnified होगी, रियल और इन्वर्टेड होगी। नेक्स्ट 5 एट द फोकस, अगर हमारा ऑब्जेक्ट बिल्कुल फोकस पर ही रख दिया जाए तो इमेज कहां पर बनेगी, तो उसकी इन्फिनिटी पर इमेज बनेगी, हाईली मैग्नीफाइड होगी, बहुत बड़ी इमेज है ना, साइज में बड़ी होगी, और ये होगा रियल और इन्वर्टेड, यानी कि इसकी नेचर होगी। नंबर 6 की बात करें, बिटवीन ओ एंड एफ, अगर हमारा ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में, फोकस के बीच में रखा जाएगा, फोकस के बीच में रखा जाएगा तो फिर कैसा होगा, तो उसका जो, अ, साइड होगा ना, देखो ओनी फोकस वाली साइड पर ही बनेगा। ये बोला जिधर फोकस, जिधर हमारा ऑब्जेक्ट है उधर ही हमारी इमेज बनेगी, मैग्नीफाइड होगी, वर्चुअल और इरेक्ट होगी। जो मैं अभी आपको पीछे पढ़ा के आया हूँ बिल्कुल सेम टू सेम वही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कुछ रूल्स। अभी हम लोगों ने जो इमेज बनाई थी वो बनाई थी सिर्फ और सिर्फ कॉन्वेक्स की। अब अपन जो इमेज फॉर्म करेंगे वो करेंगे कॉनकेव की।
कॉनकेव के लिए देखो क्या है, तो नंबर वन रूल्स फॉर, है ना, tracing image for by the concave lens. तो ये देखिए ये हमारा कॉनकेव लेंस है, है ना। मैंने बोला बीच में कैसा होना चाहिए, थिन, और साइड में कैसा होना चाहिए, थिकर। बिल्कुल सही बात है। लाइट को ये कन्वर्ज करेगा, क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है, ठीक है ना। चलिए अब अपन बात करते हैं कि हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पर रखा गया है। तो इसमें बोला गया है, ये देखिए, when object is placed in front of convex lens the image is formed at the point where at least two reflected ray appear the near meet, यानी कि जहां दो दो लाइन है वो एक दूसरे को मीट करेंगे, मिलेंगी। तो देखो ये बोला गया है a ray of light which is parallel to the principal axis, यानी कि अगर हमारी कोई भी लाइट रे है तो वो प्रिंसिपल एक्सिस के क्या है, पैरेलल है। तो पैरेलल है तो वो ये डाइवर्ट कर देगा इसको, अब डाइवर्ट कर देगा तो उधर तो कहीं रे एक दूसरे को कट नहीं करेगी, तो इसको डॉट डॉट करते हुए लेके आइए, जिस पॉइंट पे कट कर जाएगी वही उसका क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा। ये देखिए focus of the lines of the lens, ये देखिए ये इधर डाइवर्ट हो जाएगी, इसको डॉट डॉट करते हुए ले आई, जिस पॉइंट पे इस प्रिंसिपल एक्सिस को कट कर देगी वही इसका क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा। ओके चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब ये दो ही इमेज इसमें बनेंगी। अब इसमें बोला है कि a ray is passes through optical centre, अगर हमारा कोई भी जो इंसिडेंट रे है वो ऑप्टिकल सेंटर से पास करता हुआ जा रहा है, ये देखिए ये इंसिडेंट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगा तो इसमें कोई भी डाइवर्जन नहीं होगा, है ना, और वो सीधा का सीधा गोज स्ट्रेट लाइन, ये देखिए गोज स्ट्रेट लाइन यानी स्ट्रेट लाइन में बिल्कुल सीधा चला जाएगा। चलिए ये देखिए आगे चलते हैं इसी में, ये देखिए ये हमारा थर्ड रूल होगा इसका। थर्ड रूल क्या है इसमें कि a ray of light appears passes toward the focus, अगर हमारी कोई भी लाइट रे फोकस पर आ रही है तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद में कहां से आई, तो देखिए ये एकदम सीधी फोकस से होती आ रही है, ये देखिए फोकस पे आ रही है कि नहीं आ रही है। तो जब कोई भी लाइट रे हमारी फोकस पे आती है तो वो यहां से क्या हो जाएगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चली जाएगी। यानी कोई भी लाइट रे है ना कॉनकेव लेंस में अगर फोकस पे आ रही है तो वो यहाँ से रिफ्रैक्ट होने के बाद में प्रिंसिपल एक्सिस की कैसी चली जाएगी, पैरेलल। ये देखिए प्रिंसिपल एक्सिस की पैरेलल हो गई। ये हमारा थर्ड रूल हो गया। अब पहले अपन ने पढ़े थे कॉन्वेक्स के और ये रूल है कॉनकेव के। आगे चलते हैं, अब यहां से देखेंगे फॉर्मेशन, ये देखिए formation of different types of images by the concave lens. Concave lens हमारे क्या क्या इसमें डाइवर्ज डिफरेंट दिखाएँगे वो देखते हैं। तो पहला इसमें हमारा इमेज का जो ऑब्जेक्ट है वो object, when the object is at the infinity, अगर हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा गया है तो बताइए इमेज कहाँ बनेगी। तो देखो ये देखिए, ये, ये एक रे आई उसमें से और एक रे ये आई ऑब्जेक्ट में से, जहाँ भी कहीं ऑब्जेक्ट रखा हो गया। तो ये इसके पैरेलल है, मैंने अभी बोला इसके पैरेलल है, इसके पैरेलल है तो वो डाइवर्ट हो जाएगी ऐसे ऊपर, ये भी इधर डाइवर्ट हो जाएगी। तो डाइवर्ट कहीं एक दूसरे को कट नहीं करेंगे तो इमेजिनरी लाइन यहाँ से ड्रॉ करेंगे तो ये, और यहाँ से भी इमेज, देखो जिस पॉइंट पे हमारी ये लाइट कट कर जाएगी तो वहीं हमारी बन जाएगी इमेज, ये हमारी इमेज बन गई है, ठीक है ना। तो देखते हैं जरा कैसा है। तो इसमें बोला है at the focus on the same side, यानी कि जो हमारी इमेज बनेगी वो फोकस पे बनेगी और जिधर हमारा ऑब्जेक्ट है उस उधर ही साइड हमारी बन जाएगी इमेज। उसके बाद देखिए कहाँ पर बनेगी, तो इमेज हमारी फोकस पे बन रही थी। दूसरा ये इमेज होगी कैसे, तो देखो ये इमेज एकदम सीधी बनी, अपोजिट नहीं बनी है, सीधी बनी हुई है, तो ये हमारी वर्चुअल और कैसी होगी, इरेक्ट होगी, वर्चुअल और इरेक्ट। फिर उसके बाद देखिए ये कैसा होगा, इसका साइज होगा हाईली डिमिनिश्ड, यानी कि ऑब्जेक्ट कंपैरिजन में बहुत बड़ा है और इमेज कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा छोटी है, तो अपन बोल सकते हैं इसका जो साइज होगा वो कैसा होगा, बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रूल क्या है। नेक्स्ट रूल है हमारे पास में कि when the object, when the object placed है ना, when the object placed between infinity and optical centre, यानी कि इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, ये हमारा ऑप्टिकल सेंटर है और ये इधर इन्फिनिटी है, इसके बीच में हमने रख दिया है, है ना। ये देखिए ये हमारा रखा गया है क्या, ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट रखा गया है तो मैंने तो एक लाइन इधर से पास करेगी, ऐसे डाइवर्ट हो जाएगी, और ये दूसरी वाली जो ऑप्टिकल सेंटर से होती जा रही है तो ये कहीं डाइवर्ट नहीं होगी, बिल्कुल भी कहीं भी डाइवर्ट नहीं होगी। तो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन देखो गैप बड़ा हो रहा है इनमें, देखिए यहाँ गैप इतना है, यहाँ गैप पहले छोटा कम था, तो ये गैप जितना बड़ा तो ये एक दूसरे को कहीं कट नहीं करेंगे, और जब कट नहीं करेंगे तो हम इसकी इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे डॉट डॉट करते हुए, ये देखिए, और ये वाली लाइन और ये वाली लाइन जिस पॉइंट पे एक दूसरे को कट कर देंगे वहीं बन जाएगी हमारी इमेज। और ये इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के अपर साइड बन रही है, तो देखते हैं इसकी पोजीशन क्या होगी, इसकी जो नेचर है है ना, इसकी जो नेचर है वो कैसी है, तो वो होगी रियल और इरेक्ट, वो सॉरी वर्चुअल और इरेक्ट, वर्चुअल और इरेक्ट इसकी नेचर हो गई। उसके बाद में इसका जो पोजीशन है वो देखेंगे, तो पोजीशन हमारी किसमें बनेगी, पोजीशन यानी कि जो इमेज बनेगी वो between focus and optical centre, यानी कि जो हमारी देखो ये देखिए फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में इमेज बनेगी। और नंबर तीन बात करते हैं साइज की। साइज, साइज कैसा होगा, तो साइज होगा डिमिनिश्ड, ऑब्जेक्ट बड़ा है और ऑब्जेक्ट की इमेज छोटी बन रही है तो इसका साइज हो गया छोटा, यानी कि, अ, डिमिनिश्ड होगी। आगे देखते हैं इसमें, अब आ गया इसका, जैसे मैंने उसमें आप लोग और बाकी इसमें और कोई बनेंगे नहीं, सिर्फ दो कंडीशन ही होंगी कॉनकेव लेंस में, है ना, केवल दो कंडीशन। और कॉन्वेक्स में सिक्स कंडीशन थी हमारे पास में। अब देखिए यहाँ इसके थ्रू मैं आपको बताऊँगा। देखिए ये पोजीशन है ऑब्जेक्ट की, ये नेचर की पोजीशन उसकी इमेज की है, ये साइज है इमेज का और ये इमेज की नेम है, यानी कहाँ पर इमेज बनेगी, नेचर बोल सकते हैं इसको। तो पहला पोजीशन, ऑब्जेक्ट अगर हमारा इन्फिनिटी पर है तो इमेज फोकस पर बनेगी, इमेज का साइज कैसा होगा, डिमिनिश्ड होगा, एक पॉइंट के साइज के जैसा होगा, हाईली डिमिनिश्ड, और इसकी जो नेचर होगी वो वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी। उसके बाद between infinity and optical centre, अगर हमारे पास में जो ऑब्जेक्ट है वो ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में होगा तो उसकी इमेज कहाँ बनेगी, between focus and optical centre, तो जो उसकी इमेज है वो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बनेगी। साइज होगा डिमिनिश्ड और उसकी नेचर होगी वर्चुअल एंड इरेक्ट। अब इसके आगे देखते हैं, ये देखिए अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इनके पॉइंट लेके आया हूं, वो जो आपको क्विक रिवीजन है ना दिलाएँगे। जैसे वो पूछ लेता है कभी in case of concave lens, concave lens में देखिए क्या होगा, तो कॉनकेव ये बात नोट करके लिख लेना, इंपॉर्टेंट चीज है ये, नोट कर लेना, ये चीज नोट कर लेना कि कॉनकेव लेंस है वो ऑलवेज हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट इमेज ही बनाएगा। Concave lens always form virtual and erect image. ये देखिए वर्चुअल और erect image, virtual and erect image क्या होता है, तो मैंने आपको बता दिया था जो एक लॉ होता है जिसको हम है ना कार्टेशियन साइन, अ, कन्वर्जेंट बोलते हैं इसको, उसमें ये हमारी कैसी बनेंगे, यानी कि अपर साइड बनती है प्रिंसिपल एक्सिस के। कॉनकेव लेंस में ऑब्जेक्ट की हाइट ऑलवेज पॉजिटिव होगी, कॉनकेव लेंस में ऑब्जेक्ट की हाइट ऑलवेज पॉजिटिव रहेगी।
कॉनकेव लेंस में इमेज की हाइट भी ऑलवेज कैसी रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। और जो इनका लीनियर मैग्निफिकेशन है वो H M is equal to H one, यानी कि मैं इसको बोलूं magnification M is equal to height of image, height of image जिसको हम एच डैश से नाम से बोलते हैं, upon height of object, height of object यानी कि एच। ये हमारा क्या होता है, मैग्निफिकेशन, है ना। ये मैग्निफिकेशन ऑलवेज पॉजिटिव रहेगा, है ना। ये देखिए, ये इसमें पूरा इसने बोल दिया है कॉनकेव लेंस में ऑलवेज वर्चुअल इरेक्ट इमेज बनेगी, मैग्निफिकेशन ऑलवेज कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको अब आगे देखते हैं स्फेरिकल लेंस। स्फेरिकल लेंस के बारे में अपन पढ़ते हैं कि क्या है, जो अभी अपन ने लेंस पढ़े। तो देखिए जरा, लीनियर मैग्निफिकेशन, लीनियर मैग्निफिकेशन मैंने अभी आपको बताया था, जो एम की वैल्यू है अगर वो वन से ग्रेटर देन है, एम की वैल्यू अगर वन से ग्रेटर देन आ रही है तो मैं बोल सकता हूं कि इमेज is enlarge, यानी कि बिगर देन द ऑब्जेक्ट। जो भी मैंने एम निकाला था ना मैग्निफिकेशन, ये M magnification distance of object upon distance of image, पीछे ही बताया distance of object, distance of object upon distance of image, distance of image, इन दोनों की वैल्यू, इधर वाले पोर्शन की वैल्यू अगर वन से कैसी है ना, कैसी आ रही है, यानी कि एम की जो वैल्यू है वो वन से कैसी है, ग्रेटर देन है, कैसी है, इससे ग्रेटर देन है वन से, है ना। तो हमारा जो इमेज का जो साइज होगा, इमेज कैसी होगी, इमेज इनलार्ज होगी, इमेज कैसी होगी, इनलार्ज होगी। ओके, ये देख लीजिए। फिर बोला है कि लीनियर मैग्निफिकेशन अगर एम के इक्वल है, यानी कि एम की वैल्यू लीनियर मैग्निफिकेशन अगर वन के इक्वल है, यानी वन आ रहा है, तो इमेज का जो साइज होगा वो ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर ही होगा, यानी कि same size of the object, यानी इमेज और ऑब्जेक्ट बिल्कुल सेम साइज के होंगे। नंबर थ्री, अगर एम की वैल्यू लेस देन वन आ रही है, अगर एम की वैल्यू लेस देन वन आ रही है तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, जो हमारा लीनियर फैन है ना, तो image is diminished, the image is smaller than the object, यानी कि जो इमेज का साइज होगा वो साइज हमारा कैसा होगा, डिमिनिश्ड होगा, यानी छोटा होगा ऑब्जेक्ट से।
Okay, if the magnification is positive, अगर हमारा मैग्निफिकेशन, लीनियर मैग्निफिकेशन अपन ने पढ़ा था पीछे, तो लीनियर मैग्निफिकेशन अगर हमारा कैसा है, पॉजिटिव है, और पॉजिटिव है तो हमारी इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी। और अगर हमारा मैग्निफिकेशन नेगेटिव है तो जो हमारी इमेज है वो कैसी बनेगी, रियल और इन्वर्टेड बनेगी। ये पूरे के पूरे जो important नोट्स मैं करा रहा हूँ ये आपके एग्जाम में जो इसके न्यूमेरिकल्स आते हैं लेंस वाले, उनमें बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा समझ ही नहीं पाते हैं जब वो पूछता है डायरेक्ट आपसे कि बताइए, है ना, स्फेरिकल लेंस में अगर हमारा मैग्निफिकेशन नेगेटिव है तो बताइए, जो हमारा मैग्निफिकेशन है वो नेगेटिव है तो इमेज बताइए, इमेज की नेचर कैसी होगी, तो आप बोलोगे कि सर इमेज हमारे रियल होगी और इन्वर्टेड। अगर मैग्निफिकेशन हमारा पॉजिटिव है तो वो वर्चुअल और इरेक्ट होगा। I hope आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब चलिए आगे चलते हैं। देखिए अभी अपन लोग इसको जैसे अपन ने पीछे पढ़ा था, अब पढ़ेंगे वो केवल और केवल पढ़ा था स्फेरिकल लेंस के लिए। अब पढ़ेंगे किसके लिए, कॉनकेव लेंस के लिए। यानी concave lens always form is image smaller than the object, यानी कि कॉनकेव लेंस में इमेज हमेशा ऑब्जेक्ट से स्मॉलर ही फॉर्म करेगा। ये भी there linear magnification of concave lens is less than one, यानी कि जो एम की वैल्यू है वो वन से कैसी आएगी हमेशा, लेस देन। कौन से लेंस में, कॉनकेव लेंस में। Concave lens form an image कैसे कैसे करेगा, मैंने आपको बता ही दिया है। इक्वल is the size, कब करेगा इक्वल साइज, जब एम की वैल्यू इक्वल होगी। Less than of the size of object, तो कब एम की वैल्यू लेस देन वन होगी। मोर देन, ठीक है ना, मोर कब करेगा, more than the size of object कब होगा, जब मैग्निफिकेशन मोर होगा। बिल्कुल अच्छी बात है इसमें। Magnification of convex lens can be, can be one, less than one, more than one, ठीक है ना। ये जो कॉन्वेक्स लेंस में ये तीनों कंडीशन में आएगा, यानी कौन कौन सा, एम की वैल्यू वन भी हो सकती है, एम की वैल्यू इक्वल भी हो सकती है, और एम की value less than greater than, यानी तीनों ही हो सकती हैं। जबकि कॉनकेव में कैसी बनेगी, लेस देन बनेगी वन। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए अब हमारा आ गया सम important कंक्लूजन्स क्या क्या है वो देख लीजिए। अब इसमें अपन ने पढ़ा in case of convex lens. Convex lens में क्या होगा? कॉन्वेक्स लेंस में हमेशा जो इमेज, हमेशा तो नहीं बोल सकते हैं कि रियल और इन्वर्टेड इमेज बनेगी, तो उसके लिए क्या क्या कंडीशंस हैं। तो पहली बात फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट नेगेटिव होगा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट पॉजिटिव होगी, डिस्टेंस ऑफ इमेज पॉजिटिव होगी, हाइट ऑफ इमेज नेगेटिव होगी और मैग्निफिकेशन भी कैसा होगा? नेगेटिव होगा। ये कब की कंडीशन है? ये कंडीशन है जब हमारी इमेज रियल और इन्वर्टेड होगी। बच्चों याद कर लो, न्यूमेरिकल करोगे बहुत ज़्यादा इन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, बहुत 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 ज़्यादा पड़ेगी, ध्यान रखना इस बात का। Focal length positive, distance of object negative, object की हाइट पॉजिटिव, इमेज की डिस्टेंस पॉजिटिव, इमेज की जो हाइट है नेगेटिव और मैग्निफिकेशन भी कैसा होगा? नेगेटिव होगा। और इसकी जो कॉन्वेक्स लेंस में इमेज कैसी बनेगी? रियल इन्वर्टेड बनेगी, है ना। और जो मैंने आपको बता दिया डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट और इमेज का, दोनों कैसे होंगे? नेगेटिव होंगे, यानी डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट और इमेज की जो हाइट है वो कैसी होगी? नेगेटिव होगी, है ना। बाकी सारी की सारी वैल्यू कैसी होंगी? पॉजिटिव होंगी। ये मैं अलग से आपके लिए बना के लाया हूँ। आगे देखते हैं इसमें ये किसके लिए है। ये बात हो रही है कॉन्वेक्स लेंस की, लेकिन कब? जब हमारी इमेज बनेगी कौन सी वाली? वर्चुअल और इरेक्ट। सिर्फ एक बार ही वर्चुअल इरेक्ट बनी थी, रूल नंबर सिक्स में बनी थी। पहला फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस नेगेटिव होगी, ऑब्जेक्ट की हाइट पॉजिटिव होगी, इमेज की डिस्टेंस नेगेटिव होगी, इमेज की हाइट पॉजिटिव होगी और मैग्निफिकेशन भी कैसा होगा? पॉजिटिव होगा, मैग्निफिकेशन पॉजिटिव होगा। दो चीज इसमें कैसी हैं? नेगेटिव है, बाकी सारी पॉजिटिव है। कौन कौन सी चीज? डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट और डिस्टेंस ऑफ इमेज। ये देखिए, यानी कि इमेज इसमें कैसी? वर्चुअल और अगर इरेक्ट बनाएँगे, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस इमेज की डिस्टेंस नेगेटिव होंगी और बाकी सारी की सारी वैल्यू कैसी होंगी? पॉजिटिव होंगी। नोट करके लिख लेना इस बात को। न्यूमेरिकल नहीं कराए हैं, न्यूमेरिकल इसलिए नहीं कराए क्योंकि न्यूमेरिकल का बहुत बड़ा सेशन लेके आऊँगा और उसमें सारे के सारे प्रीवियस ईयर जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं वो सारे के सारे न्यूमेरिकल्स मैं सॉल्व कराऊँगा आपको डे बाई डे। चलिए इसमें थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अब देखते हैं in case of convex lens, वो सॉरी कॉनकेव लेंस। अभी अपन ने बात करी थी कॉन्वेक्स लेंस की, अब बात कर रहे हैं अपन कॉनकेव लेंस में। कॉनकेव लेंस में हमारी इमेज वर्चुअल और इरेक्टिव बनती है, इसके अलावा तो कोई बनती नहीं है, है ना। आगे देखते हैं तो इसमें जो फोकल लेंथ है वो नेगेटिव रहेगी, ध्यान रखना। इसमें वर्चुअल और इरेक्ट इमेज में फोकल लेंथ कैसी?
नेगेटिव, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस नेगेटिव, ऑब्जेक्ट की हाइट पॉजिटिव, इमेज की डिस्टेंस नेगेटिव, ऑब्जेक्ट की हाइट पॉजिटिव और मैग्निफिकेशन भी कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। कॉनकेव लेंस की जो हाइट और जो इमेज की हाइट है वो पॉजिटिव रहेगी, बाकी सारी की सारी जो भी हमारी वैल्यूज हैं, डिस्टेंस हैं, वो सारी की सारी कैसी रहेंगी, नेगेटिव रहेंगी। आई होप आपको ये चीज़ बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं पावर ऑफ लेंस। लेंस अपन पीछे पढ़ के आए हैं कि lens is a transparent pieces of glass, ठीक है ना। Two more than two spherical glass को मिला करके अपन लेंस बनाते थे। टू टाइप्स के अपन ने लेंस बनाए थे, एक कॉनकेव लेंस और एक कॉन्वेक्स लेंस। अब यहाँ बात करते हैं उनकी पावर की। पावर क्या है इसकी, तो पावर क्या है, पावर क्या होती है, this is the ability of convergent and divergent beam of light, यानी कि लाइट को कन्वर्ज कर देने की और लाइट को डाइवर्ट करने की जो एबिलिटी होती है उसी को बोलते हैं power of lens. Okay, power of lens. इसकी एसआई यूनिट क्या है पावर ऑफ लेंस की, तो इसकी एसआई यूनिट होती है डायोप्टर, और one dioptre is the power of lens whose the focal length is 1 metre. जैसे मैं बात करूं power is equal to, power is equal to बात करूं तो मेरा हो जाएगा 1 upon focal length, 1 upon focal length, ये हमारी पावर हो जाएगी। और मैं अगर 1 डायोप्टर की बात करूं तो 1 dioptre is equal to metre minus 1, और ये मीटर माइनस 1 आया कैसे वो देख लो। 1 dioptre 1 D is equal to 1 upon M metre, यानी फोकल लेंथ की, और ये मीटर ऊपर जाएगा तो 1 D is equal to M की पावर माइनस, ओके। तो ये आपको पावर क्या समझ में आ गई होगी, पावर ऑफ लेंस क्या है, तो ये एबिलिटी होती है लाइट को डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट। चलिए आगे चलते हैं। अब आ गया है लेंस फॉर्मूला। क्या आ गया है इसमें, लेंस फॉर्मूला। तो लेंस फॉर्मूला अपन ने पढ़ा था, इसमें इससे पहले अपन ने उसका पढ़ा था मिरर का, अब लेंस फॉर्मूला है। तो लेंस फॉर्मूला होता है 1 upon F is equal to 1 upon U minus 1 upon V. ये देखिए 1 upon U, one upon one upon F is equal to 1 upon U minus 1 upon V, ठीक है। यहाँ मैं अगर बात करूँ एफ की, एफ क्या है, तो एफ is equal to हमारा फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ। अगर मैं बात करूँ यू, यू क्या है, तो डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट।
अगर मैं बात करूं v की, तो v क्या है, distance, v is equal to distance of image, v is equal to distance of, ये देखिए ये हमारा क्या है, लेंस फॉर्मूला है, one upon F is equal to one upon U minus one upon V. सारी की सारी चीज़ें मैंने यहाँ लिख दी। अब देखते हैं आगे क्या है। अब आगे हमारा आया है ये मैग्निफिकेशन। ओके, मैग्निफिकेशन आया हुआ है कि व्हाट इज मैग्निफिकेशन। तो मैग्निफिकेशन के लिए मैं आपको बहुत पहले ही बता चुका हूँ कि मैग्निफिकेशन हमारा क्या होता है, इसको एम से डिनोट करते हैं और ये रेशियो होता है, ratio of the height of the image to the height of object. मैं यहाँ लिख दूं M is equal to height of image upon height of object, ये मैग्निफिकेशन हो गया, ठीक है ना। और एक मैग्निफिकेशन हमारा डिस्टेंस से भी निकाल सकते हैं, ratio of the distance of the image, ratio of the distance of the object, यानी कि इसका दूसरा फॉर्मूला ये भी होता है M is equal to distance of object, distance of object upon distance of image, distance of image. ये इसके दो फॉर्मूले होते हैं मैग्निफिकेशन। और इन दोनों फॉर्मूलों को अगर मैं कन्वर्ट करूं, इमेज की हाइट को मैंने ले लिया एच डैश और ऑब्जेक्ट की हाइट को ले लिया एच, केवल ओनली एच ले लिया। और डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट क्या होता है यू, और इमेज का क्या होता है वी। तो ये मैंने शायद उल्टा लिख दिया, इमेज ऊपर आएगा और, अ, ये आएगा अपॉन में, है ना। चलिए तो मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर दे रहा हूँ, ये इसको मैंने अपोजिट में इसको लिख देना है। क्या लिख देना है, तो इसमें मुझे लिख देना है, अ, distance of image, distance of image upon distance of, of object, distance of object. तो ये दो फॉर्मूलेज हमारे बन गए हैं मैग्निफिकेशन के लिए। तो ये मैंने ले लिया m is equal to H dash upon H, और ये मेरा हो जाएगा m is equal to P upon, ये देखिए ये दो हो गए हैं। और इन दोनों ही इक्वेशंस को मैं जब मिलाऊंगा आपस में एक साथ कन्वर्ज कर दूंगा तो मेरा ये formula H upon H is equal to V upon U, ये मेरे पास में अभी फॉर्मूला बन के आ जाएगा। आई होप आपको मैग्निफिकेशन समझ में आया होगा। मैग्निफिकेशन क्या होता है, रेशियो होता है height of image and height of object का, ये फॉर्मूला है। फिर उसने आगे और बोल दिया है कि ये वी अपॉन यू भी होता है हमारा, तो ratio distance of the image and distance of the, ये दो सेकंड वाला इसका है, दोनों से निकाल सकते हैं। और जब दोनों का आपस में कंपैरिजन करा के एक तीसरा फॉर्मूला भी अपन बना लेते हैं। चलिए और आगे चलते हैं, इसमें क्या है।
अब इसमें आया है आपका पावर कॉम्बिनेशन, लेंस की पावर कैसे इंक्रीज और डिक्रीज कर दी जाएगी, और अगर मैं एक लेंस या फिर मैं बोलूं दो लेंस या फिर तीन लेंस को एक साथ पैरेलली रख दूं तो पावर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखिए जरा क्या है, power of a combination of the two और मोर लेंसेज। तो if two और more lenses placed to the form of the combination of the lens, then the power of the combined of the lens is equal to the sum of the power of individual lenses. यानी कि इंडिविजुअल जो पावर है लेंसेज की, उसका जो सम आएगा वो उसका कॉम्बिनेशन हो जाएगा। जैसे ये देखिए P is equal to P is equal to P one P two, यानी कि मेरे पास में ये पी वन एक अलग लेंस है, पी टू एक अलग लेंस है और पी थ्री एक अलग लेंस है। उनकी पावर्स को मैंने क्या कर दिया, ऐड कर दिया, तो ये मेरा फॉर्मूला बन गया P is equal to P one plus P two plus P three dot dot dot. जितने लेंस आप ऐड कर दोगे उनका ही जो टोटल सम आएगा वो हो जाएगा power of combination of the two और मोर लेंसेज। चलिए और आगे चलते हैं इसमें। चलिए अब बात करते हैं यूज ऑफ लेंस। लेंस के कहाँ कहाँ यूज होते हैं। तो देखो जरा फटाफट से अपन और अभी बात करेंगे। देखो फोटोग्राफिक कैमराज में जो मैं अभी आपका वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसके अंदर जो लेंस लगा है वो है ना, मैग्नीफाइंग ग्लांस, जो मैग्नीफाइंग ग्लांस होता है उसमें भी लेंस का यूज़ करते हैं अपन। माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप और जो ह्यूमन आई, इन सब में भी हम किसका यूज़ करते हैं। तो ये अभी जो बात हो रही है वो हो रही है किसकी, कॉन्वेक्स की, ठीक है ना। कॉन्वेक्स लेंस ही अपन इन सब में यूज करते हैं, ठीक है ना। तो ये लेंस के क्या क्या यूजेज है। कॉनकेव का भी यूज करते हैं। अगर किसी की आंख में मायोपिया, हाइपर मायोपिया आपने पढ़ा होगा तो एक में अपन कॉनकेव लेंस यूज करते हैं, एक में कॉन्वेक्स यूज करते हैं, है ना। तो ये उसके क्या हो गए, यूजेज हो गए किसके, लेंस के। चलिए इसके आगे और कुछ दिया हुआ है। चलिए यहीं अपना सेशन क्या होता है, समाप्त होता है, ठीक है ना। अगर आपको ये मेरा सेशन पसंद आया है तो जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास, C B S E, I C S E, तो उन बच्चों को ये मेरा जो सेशन है वो शेयर कर देना। Thank you, thank you so much.